Audio Jungle. Audio Jungle.
नमस्कार दोस्तों, mahua moitra को भूल तो नहीं गए हैं ना आप लोग? <laughs> नहीं भूले हैं ना? भाई mamatabanerjee की बड़ी फायर ब्रांड सांसद थी, हुआ करती थी, और जब पार्लियामेंट में आती थी तो बस तहलका मच जाता था। उनके जो, अ, पार्लियामेंट के स्पीचेस हैं सोशल मीडिया पर बड़े वायरल हुआ करते थे। उनको इंटरव्यू लेने के लिए सारे चैनल वाले, राजदीप सरदेसाई, ये सब लोग बेचैन रहा करते थे और बड़ी हाईलाइटेड रहती थी। और अक्सर उनकी बहुत सारी चीज़ें सुर्खियों में रहती थी कि ढाई लाख रुपए का बैग लेकर आती हैं, महँगे चश्मे पहनती हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं उनके बारे में क्या बताऊं। तो उनका दिल्ली से कनेक्शन आज पूरी तरीके से ख़त्म हो गया है। आप सोच रहे होंगे दिल्ली से कनेक्शन ख़त्म हो गया, जी हाँ। उनका टेलीग्राफ रोड पर एक बंगला था सरकारी, जो उन्हें लोकसभा सांसद करीमनगर सीट जहां की उनकी है पश्चिम बंगाल की, जिसको वो रिप्रेजेंट करती थी tmc की सांसद के तौर पर, वो उन्हें बंगला मिला हुआ था। आज साहब वो खाली करा लिया गया। सांसदी उनकी कुछ महीने पहले जा चुकी है, आपको पता ही है। और जो पिछला सेशन था पार्लियामेंट का, उसमें उनकी सांसदी चली गई थी और तब से उन्हें नोटिस दिया गया था कि भाई आपकी सांसदी चली गई है, अब आप लोकसभा की सांसद नहीं रही हैं, तो आप अपना बंगला खाली कर दें। इसके खिलाफ ये कोर्ट में भी चली गई थी, बहुत कुछ हाथ पैर मारे और कि साहब मेरे पास घर नहीं है दिल्ली में रहने के लिए, मुझे बंगला खाली करने का आदेश दे दिया गया है। अरे भाई आप ये बताइए कि आप जब सांसद ही नहीं रहे तो आपको किस हक से वो बंगला दिया जाए? आपका उस पर, अ, अधिकार कायदे से बनता ही नहीं है। और वो तो एक तरह का किराए का मकान है कि साहब आपको दिया है सरकार ने, आप उसमें रहिए जब तक आप जनता को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अपने लोकसभा क्षेत्र की जनता को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनकी आवाज़ उठाइए, पार्लियामेंट में उनके सवाल पूछिए, उनका समाधान लेकर यहाँ से जाइए, वहां पर उनका समाधान करवाइए। तो ये इसलिए दिया गया था आपको। अब इसलिए थोड़े ही दिया गया था आपको कि आप जनता के समाधान के लिए तो आपको बुलाया गया है और आप पैसा लेकर सवाल लग, पूछने लगे। और दर्शन hiranandani जो दुबई में रहने वाला कारोबारी है, उसके, उससे पैसा लें और उसके, अ, माध्यम से या उसके बिहाफ पर आप सवाल उठाने लगे, क्योंकि अडानी के साथ राइवलरी थी।
hiranandani की कुछ कारोबारी सिलसिले में तो उसने कहा कि भाई अडानी को पेलो और अडानी के बहाने आप नरेंद्र मोदी जी को पेलो। ये मम, ममता बनर्जी की जो फायर ब्रांड सांसद हैं उनका चरित्र है ये। और वो दिल्ली में आई, दिल्ली में आने के बाद जब वो सांसद बनी तो दिल्ली की आबो हवा ने उन्हें तो हवा में उड़ने के लिए एक तरीके से मजबूर कर दिया, क्योंकि जो लुटियंस जोन है जहाँ पर सांसदों के आवास हैं वो दिल्ली का सबसे शानदार इलाका है, जिसे कहते हैं कि खान मार्केट गैंग, लुटियंस का पूरा जो जोन है, यहाँ पर देर रात तक चलने वाली पार्टियाँ होती हैं, डिस्को हैं, सारे बड़े-बड़े होटल्स हैं, बड़े-बड़े लोग रहते हैं यहाँ पर, पैसे वाले रहते हैं, कारोबारी, वकील। इन्हीं में से एक वकील साहब से उनकी दोस्ती भी हो गई, दोनों लगभग डेढ़ दो साल तक रिलेशनशिप में भी रहे, लिव इन रिलेशनशिप में रहे। और जिस बंगले को आज खाली कराया गया है लोकसभा सेक्रेटरीट के द्वारा, उस बंगले को पूरी तरीके से mahua moitra ने रिनोवेट कराया था। रिनोवेट कैसे कराया था? सांसदों के बंगले सरकारी आवास कैसे होते हैं? सीपीडब्ल्यूडी द्वारा संचालित होते हैं, उनके द्वारा मेंटेन किए जाते हैं। रिपेयर का काम हो, आप डिपार्टमेंट को लिख दीजिए कि साहब मेरे यहाँ पर छत छत में प्लास्टर खराब है या दीवार में ये प्रॉब्लम है या बाथरूम की टाइल टूटी हुई है, तो आप कंप्लेन करेंगे तो आपकी ठीक हो जाती है। लेकिन mahua moitra जो विदेशों में पढ़ी हैं और विदेशों में बड़ी बड़ी जेपी मॉर्गन पता नहीं कौन सी कंपनी है, उसमें बड़ी सीनियर पोस्ट पर हुआ करती थी, वहाँ की नौकरी छोड़कर राजनीति में आई थी। तो mahua moitra ने कहा कि अरे यार मैं ऐसे सरकारी बंगले में थोड़ी रहूँगी। दर्शन hiranandani से कहा यार तुम्हारा तो बिल्डिंग का कारोबार है, इतने बड़े बिल्डर हो, इतने बड़े तुम्हारे प्रोजेक्ट चलते रहे, जरा मेरे इस बंगले का एकदम शक्ल सुधार दो। दर्शन hiranandani ने कहा ठीक है मैडम, हम सुधार देंगे। उन्होंने अपने आर्किटेक्ट भेजे, इंजीनियर्स भेजे, उन्होंने बंगले का निरीक्षण किया कि यहाँ क्या क्या करना है। और इनका बंगला अगर आप देखेंगे बाकी सांसदों के बंगले से बहुत ही खूबसूरत और बहुत बेहतरीन बना हुआ नजर आएगा आपको। सब कुछ परफेक्ट कर लिया गया, टॉयलेट्स, बाथरूम, एसी सब कुछ अत्याधुनिक लगाया गया है। इसके अलावा उसमें कुछ अंदर एक एक दो लोहे के बड़े गेट भी लगाए गए थे। हालांकि और, और सांसदों के उसमें केवल एक मेन गेट होता है, उसके बाद कोई गेट नहीं हुआ। इन्होंने डबल गेट लगवाया हुआ था, आगे की तरफ भी एक गेट था। मैं आपको तस्वीरें दिखाता हूँ, सोशल मीडिया पर काफ़ी चीज़ें चल रही हैं mahua moitra की। तो आ, ये दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखिए, ये ये जो है आज अधिकारियों की टीम पहुंची वहाँ पे और उन्होंने ये बंगला इनसे खाली कराया है। तो आप देख सकते हैं क्या शानदार झाड़ फनूस लगा हुआ है और यहीं पर एक गेट लगाया हुआ है, जो ये देखिए, ये जो इधर साइड में ये गेट दिख रहा है, ये वाला गेट, ये बाकी सांसदों के जो आवास हैं उनमें ये गेट नहीं है। और मैं तो सोच रहा था कि यार ये जो जनाब हैं ये शायद ये तो कोई अधिकारी है, मैंने सोचा कि ये जय अनंत देहाद्राई कहाँ से आ गए। देखिए ये मेन गेट है बाहर और एक गेट अंदर लगवाया हुआ था mahua moitra ने।
और उस गेट को आप देख सकते हैं, बहुत खूबसूरत बंगला इन्होंने अपना मेंटेन किया हुआ था। तो इस बंगले को रिनोवेट कराया इन्होंने, दर्शन हीरानंदानी से कहा, उनके आर्किटेक्ट आए और बताया जाता है कि लाखों रुपए लगाए गए इसमें और आज ये इस पर ताला लगा दिया गया है। इनका सारा सामान वामान सब यहाँ से जा चुका है, एक दो दिन पहले ही वो सामान निकाल लिया और आज जाकर यहाँ से देखिए नाइन बी टेलीग्राफ लेन, तो ये अब mahua moitra जी के लिए परमानेंट ताले बंद हो गए हैं दिल्ली के। अब इसके लिए वापसी आने के लिए mahua moitra को क्या करना होगा? एक तो ये बंगला नहीं मिलेगा दोबारा अगर सांसद बन भी गई तो। और सांसद बनने के लिए क्या करना होगा? पहली बात तो इस बार ममता बनर्जी इनको अगर फिर से टिकट दे देंगी तो ये सांसद बन सकती हैं। ये देखिए ये गेट जो अलग लगा, कितनी खूबसूरत फिनिशिंग है, किसी बंगले की नहीं मिलेगी। यहाँ सारे में टाइलें लगवाई थी इन्होंने। तो पहली बात तो इन्हें टिकट नहीं मिलेगा, टिकट मिल भी गया तो जीतेंगी या नहीं, ये बहुत बड़ा सवाल है। और इसके अलावा और अगर ये सांसद बन के फिर से आ भी गई तो ये बंगला नहीं मिलेगा। इस बंगले का आनंद तो अब कोई और ही उठाएगा, क्योंकि बंगले जो है वो अलग अलग तरीके से अलॉट किए जाते हैं। जरूरी नहीं है कि जो बंगला आपको पिछली बार मिला हुआ था वही बंगला आपको फिर से दिया जाए। तो mahua moitra जी का बोरिया बिस्तर सिमट चुका है। अब mahua moitra आपको दिल्ली में नज़र आने वाली नहीं है और इनको लगातार नोटिस भेजे जा रहे थे, मेरे ख्याल में तीन नोटिस भेजे जा चुके थे बंगला खाली करने के लिए और अंततः आज इनका बंगला खाली कर दिया गया। ये देखिए इनके घर पर इस तरीके से नोटिस चिपकाए गए थे लोकसभा सेक्रेटरीट के द्वारा कि आप इसका जो बंगला है आपका टाइप फाइव ए वाला, नाइन बी टेलीग्राफ लेन वाला, इसको तुरंत आप खाली कर दें। और कोर्ट ने वगैरह सब जगह से तो उन्हें निराशा ही मिली थी। कोर्ट का तो यही कहना था कि भाई आपका राइट है ही नहीं इस पे, आपको तो ये खाली करना ही पड़ेगा, ये बंगला तो सरकारी है। और देखिए कुलदीप हुड्डा हैं, संपदा अधिकारी हैं संपदा निदेशालय के, तो वहाँ से उन्होंने कहा कि साहब आप इसको तुरंत खाली करें और mahua moitra ने ये खाली कर दिया। हालांकि मैं सोच रहा था कि इस पर mahua moitra की कोई रिएक्शन आएगी, mahua moitra की अभी तक कोई रिएक्शन इस पर आई नहीं है कि उनकी इस पर क्या राय है, लेकिन रिएक्शन भी क्या देंगी, रिएक्शन देने की तो अब कोई आवश्यकता रही नहीं है। जब आप सांसद नहीं रही तो आपको फिर सांसद आवास में रहने का क्या मतलब है। तो इस तरीके से mahua moitra जी की विदाई हो गई है और अब mahua moitra के यहाँ इस तरीके से ताला पड़ गया है। देखिए बड़ा नुकसान हो गया। एक तो जो इनका वो कुत्ता था जिसको लेकर जय अनंत देहाद्रई से इनका झगड़ा हुआ था, वो कुत्ता भी वापस करना पड़ा। हालांकि mahua moitra ने तो जय अनंत देहाद्रई से आ, क्या कहा, कहते हैं कि मांडवली करने की जो <laughs> महाराष्ट्र भाषा में कहते हैं, मराठी भाषा में, कि डील एक उन्हें ऑफर की थी कि मैं आपको कुत्ता दे दूंगी अगर आप, आप सारी शिकायतें वापस ले लो, क्योंकि जय अनंत देहाद्रई ने सीबीआई को लिखा था कि ये पैसा लेकर सवाल पूछती हैं और दर्शन hiranandani को इन्होंने अपना लॉगिन पासवर्ड दिया हुआ है, उसके दुबई स्थित दफ्तर से सवाल पूछे जाते हैं और लोकसभा सेक्रेटरीट की जो वेबसाइट है उसका एक्सेस का राइट भी उनके पास है। तो ये इस तरीके से देश के खिलाफ और देश की जो इंटरनल सिक्योरिटी है उसके खिलाफ काम करने का भी मामला है और ये सब मामले चल रहे हैं। अभी सीबीआई भी इसमें कूदेगी तो आसान नहीं होगा mahua moitra के लिए इससे निकल पाना। अब तो मुझे लगता है कि mahua moitra की दिल्ली से विदाई हो गई और अब जाएं वो जहां जाना है, जनता के बीच जाएं। जनता के बीच किस मुंह से जाएंगी ये भी बड़ा सवाल है। जब जनता के बीच जाएंगी तो जनता पूछेगी, अरे भैया हम बंगाल के गरीब लोगों का जो है समस्या पूछने के लिए आपको हमने दिल्ली भेजा था, वहाँ पर हाई क्लास पार्टियां अटेंड करने के लिए, कारोबारियों से पैसा लेकर सवाल पूछने के लिए, अपना पासवर्ड उनके साथ शेयर करने के लिए, अपने बंगले को मुफ्त में रिनोवेट कराने के लिए और ऐशो आराम की ज़िंदगी गुजारने के लिए दिल्ली में थोड़े भेजा था। अब आप यहीं रहिए, अब हम किसी और को अपना सांसद चुनेंगे। देखते हैं mahua moitra का क्या होता है। मुझे लगा कि ये अपडेट आपसे शेयर करनी चाहिए, इसलिए कर रहा हूँ। आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।
अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस के लिए Bell Icon को प्रेस करें।